पंजाब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष Sunil Jakhar हमारे साथ मौजूद है बातचीत करने के लिए। सर, आज एनडीए ने तमाम जो सांसदों ने मोदी जी को संसदीय दल का नेता चुना, किस तरीके से देखते हैं और क्या बातचीत हुई आपकी मोदी जी से?
देखिए, बातचीत तक का जहाँ तक सवाल है, बातचीत नहीं, आज तो सिर्फ बधाई दी, क्योंकि पंजाब के पास आज देने के लिए सिर्फ मात्र बधाई थी। हम कोई उनके इस जीत की उस माला के अंदर पंजाब के एमपीओ के फूल नहीं प्रस्तुत कर सके, परंतु इसी विश्वास के साथ और आशा के साथ कि जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी जी का कार्यक्षेत्र रहा है पंजाब और जिस तरह से प्रधानमंत्री जी का पंजाब के साथ लगाव है, उसके चलते हुए पंजाब के हितों के ऊपर निगाह खुद प्रधानमंत्री रखेंगे, चाहे बीजेपी के सांसद पंजाब से ना हो, परंतु वो बीजेपी के, मैं समझता हूँ, पंजाब के भी प्रधानमंत्री स्पेशल कैटेगरी में पंजाब को रख के ध्यान रखेंगे।
आपने क्या आत्ममंथन किया कि किस तरीके से कहाँ कमी रह गई और किन सीटों पर किस तरीके से रणनीति अख्तियार की आपने? कई जगह पे आप लोग नंबर टू पे रहे।
मैं समझता हूँ तेईस विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी लीडिंग पोजीशन पर रही है, लोगों ने बहुत बड़ा साथ दिया है। ऑफ कोर्स जब सीटें नहीं आई तो नेचुरली देख के भी कहाँ कमी रहेगी, और मैं कमी है कि कहीं ऐसे एक जो नैरेटिव बनाया गया था बीजेपी के विरुद्ध कि किसान विरोधी हैं या पंजाब विरोधी हैं, उसको दूर करने में हम पूरी तरह सक्षम नहीं हो पाए। कई भ्रांतियाँ फैलाई गई थी, और मैं भ्रांति इसलिए कह रहा हूँ कि किसानों के लिए जितना कुछ, और ख़ास तौर पर पंजाब के किसान के लिए मैं इस पे एम्फेसाइज करना चाहूँगा कि पंजाब के किसान का पिछले दस साल से एक एक दाना, चाहे वो धान का था चाहे वो कणक का था, और ये फसल अब जो कणक की ख़त्म हुई है, एक एक दाना एमएसपी उठाए। और बात कर रहे हैं गारंटी की, तो दस साल में एमएसपी पे खरीद बिना किसी एक दिन की देरी के एमएसपी की खरीद हुई, तीन दिन के अंदर अंदर पेमेंट किसानों के खातों में आई। उसके बावजूद एक नैरेटिव नैरेटिव खड़ा किया गया जो हम पूरी तरह से नहीं उसको ख़त्म कर पाए, क्योंकि कुछ स्वयंभू नेता, मैं उन्हें किसान नेता नहीं कहूँगा, किसानों को तो इन बातों की, उनको तो अपनी फसल से ही समय नहीं मिलता, पर कोई स्वयंभू नेता है जिन्होंने तीन जो किसान बिल थे उसके समय की कुछ जो आत की भावना थी उसको आज भी उन चिंगारों को वो हवा दे के अपनी राजनीतिक या दूसरी अपनी रोटियां सेक रहे हैं। उसमें हम कामयाब नहीं हो पाए, पर आने वाले समय में हम लोगों की वो भ्रांतियाँ भी दूर करेंगे। जिन गरीब और मध्यम वर्ग और ख़ास तौर पे पिछड़े वर्ग का एस सी एस सी वर्ग का जो काम किया है, जो आज पाँच साल तक आने वाले समय में राशन मिल रहा है और मिलता रहेगा, वो बातें लोगों के बीच में जाएंगे तो मैं समझता हूँ समर्थन और बढ़ेगा।
जिस तरीके से बड़े बड़े नेताओं ने पंजाब में रैलियां की, और क्या लगता है आपको कि गठबंधन ना होने का कारण भी एक रहा इसमें इफेक्ट रहा?
देखिए, आज इन बातों पे चर्चा करना डेफिनेटली, वो देखिए गठबंधन का राजनीतिक तौर पे फ़ायदा बिल्कुल मिलना था, परंतु जिन वो नुकसान एक तरफ रख के आज जिस नुकसान के प्रति मैं चिंतित हूँ, राष्ट्र को भी और प्रधानमंत्री और ख़ास तौर पे गृह मंत्री को पंजाब के ऊपर निगाह रखने की ज़रूरत है कि एकमात्र जो भावना मेरी थी उस गठबंधन को लेके अकाली दल और बीजेपी के अंदर इस गठबंधन होना चाहिए, वो सिर्फ राजनीति तक सीमित नहीं था, वो था आज पंजाब के अंदर अमन शांति के ऊपर जिस किस्म की बुरी आंख विदेश की ताकतें रखती हैं और जिस तरह से रेडिकल और कट्टरपंथी विचारधारा को बढ़ावा मिला है पंजाब के अंदर, उसको रोकने के लिए ये समझौता जरूरी था। और मैं समझता हूँ कि पंजाब के लोग इसको बड़ी गंभीरता से लेंगे। पंजाब की सरकार अब गाने गाने छोड़ के और चुटकुले सुनाने छोड़ के इस कानून व्यवस्था के ऊपर बढ़ती हुई रेडिकल भावनाओं को चेक कर पाएगी कि नहीं, ये बात आने वाला समय बताएगा।
मेरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है कि दो इंडिपेंडेंट सांसद चुन के आते हैं और वो चुनाव लड़ते हैं, जिस तरीके से अमृतपाल तो जेल में रहते हैं, फिर भी जनता जनार्दन उनको मैंडेट देती है। इस सोच के बारे में बताइए, पंजाब किस ओर बढ़ रहा है?
देखिए, इसी को लेके मैं चिंता अपनी व्यक्त कर रहा हूँ। पंजाब किस तरह बढ़ रहा है, लोगों का फतवा है, हमें सिर माथे स्वीकार कर, कर रहे हैं और करना तो लोकतंत्र की ये खूबसूरती है, परंतु लोकतंत्र के साथ साथ उसके साथ जिम्मेवारियां भी हैं। आज अकेला अमृतपाल तो आज, आज देखिए वो दुबई से आया और लोगों ने किस तरह से पिछले तीन चार महीनों में वो गुब्बारा उठा और फिर बैठ भी गया और फिर से आके बन गया। परंतु आप फरीदकोट में जो उम्मीदवार जीता है वही आदमी उसी हलके से दो दफ़ा लगातार हारा है। और आज हालात क्यों ऐसे हुए कि आज उसी हलके में से वो इतने बड़े मेजोरिटी से जीता है? क्योंकि जो राजनीतिक स्वरूप था अकाली दल का, जो अपने आप को पंथ का राजनीतिक नुमाया जमात है, वो लीडरशिप एबिलिटी खो बैठी और उस राजनीतिक लीडरशिप के वैक्यूम के अंदर इस किस्म के रेडिकल लोगों का आगे आना, लोगों का बढ़ावा देना, मैं यहीं तक दो तक सीमित नहीं रहूँगा। आप देखिए कि जिस तरह सिमरनजीत सिंह मान जीते संगरूर से और अब फिर दोबारा कंटेंशन में थे, ये पंजाब के लिए चिंता का विषय है। तो मैं समझता हूँ इसे बिल्कुल आंखों से दरकिनार नहीं किया जा सकता। सरकार की जिम्मेवारी बढ़ती है, केंद्र सरकार को पंजाब की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ये हालात पंजाब के अंदर निवेशकों के लिहाज से, क्योंकि पंजाब ने अगर तरक्की करनी है तो निवेश बाहर से आएगा, और ऐसे हालात में क्या होगा ये अभी आने वाला समय बताएगा। परंतु मैं यही उम्मीद करता हूँ कि जिन लोगों ने इलेक्शन चुनाव की अपने एफिडेविट्स भरे हैं, उन्होंने संविधान की शपथ ली है, तो वो संविधान की कदर भी करेंगे और कानून अपने हाथ में लेके इस किस्म के दुर्भावना, द्वेष की भावना ना बढ़ने दें पंजाब के अंदर, ये उनकी भी जिम्मेवारी बनती है।
एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा कि जिस तरीके से कल कंगना रनावत के साथ चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे हुआ, उस इंसिडेंट को आप कैसे देखते हैं?
बहुत ही मैं समझता हूँ मंदभागी घटना जिसे आप कह सकते हैं जो कुछ कल हुआ, और उससे भी ज़्यादा मंदभागी घटना है कि हिंसा को बढ़ावा देने के लिए जिस किस्म से उसको प्रोत्साहित करने के लिए आवाज़ें आ रही हैं, ये भी चिंता का विषय है। कंगना रनौत ने जो बातें कही थी, जो वक्तव्य दिया था, वो मैं समझता हूँ असंवेदनशील था, उसकी कोई ज़रूरत नहीं जिस समय दिया था, परंतु उससे भी ज़्यादा मैं समझता हूँ जो हिंसा हिंसक उसके ऊपर प्रतिक्रिया आज आई है करीबन ढाई साल के बाद, वो भी अपने आप में एक चिंता का विषय है। हिंसा एक तरफ, हिंसा करने वाले यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर, मैं समझता हूँ एक यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर की जिम्मेवारी आम नागरिक से ज़्यादा है, क्योंकि वो कानून के रक्षक हैं, कानून तोड़ने वाले नहीं हैं। और उसके ऊपर indiscipline and secondly delayed reaction, ढाई साल के बाद ऐसी क्या स्थिति बनी? क्या ये सारी जिन बातों की तरफ आप इशारा कर रहे थे, एक इकोसिस्टम इस किस्म का रेडिकल इकोसिस्टम पंजाब के अंदर क्रिएट किया जा रहा है कि हिंसा ही एकमात्र हल है हर बातों का, हिंसा ही एकमात्र रिस्पॉन्स है किसी एक की भावनाओं का। अगर लोकतंत्र की हम शपथ लेते हैं तो लोकतंत्र में हर व्यक्ति को अपनी बात रखने का अधिकार है, आप उसका काट कर सकते हैं, अगर आपकी भावना आती है तो कोर्ट का हथियार का रास्ता ले सकते हैं, परंतु हिंसा को में इंडल्ज करना, हिंसा धारण कर ये करना और लोगों का बढ़ावा देना इस बात को और ऐसे हालात में देना, ये पंजाब के लिए शुभ संकेत नहीं है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं पंजाबी पहले हूँ, बीजेपी या किसी पार्टी से दूर की बात है, मैं पंजाबी पहले हूँ, मैं किसान पहले हूँ। ये इस किस्म के हिंसक जो रिस्पॉन्स आया है ये पंजाब को बदनाम कर रहा है। आज पंजाब की तरफ जाने से पहले हर व्यक्ति तीन बार सोचेगा कि वहाँ पे कोई भी व्यक्ति सुरक्षित नहीं। आज से पहले गैंगस्टर्स, माफिया जेलों में बैठे लोगों को धमका रहे थे और इस तरह अगर यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर्स ये रास्ता अख्तियार करें तो मैं समझता हूँ इसका हर एक पक्ष को निंदा करनी चाहिए। इस पर राजनीतिक रोटियाँ या अपना गुटबाजी मजबूत करने में वो लोग पंजाब का आहित करेंगे।
बातचीत करने के लिए तो आप सुन रहे थे Sunil Jakhar को, जिन्होंने तमाम मुद्दे पर News18 के साथ खास बातचीत की। नई दिल्ली से मैं रवि मिश्रा।